क्या फ्रांस भारत को लूटने का प्लान बना रहा था और ग्रीस ने इस प्लान को फेल कर दिया जानिये इस चौंकाने वाली खबर की पूरी कहानी नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम आपको एक ऐसी चौंकाने वाली खबर बताने जा रहे है जिस के लिए हम फ्रांस से 26 राफेल खरीदने की बातचीत कर रहे थे लेकिन फ्रांस इसमें भारत को लूटने की कोशिश कर रहा था और इसके लिए दुगुनी कीमत मांग रहा था लेकिन दोस्तों इसी बीच ग्रीस ने भारत को सस्ते मरीन फाइटर जेट दिलाने में बहुत ब ग्रीस ने भारत के लिए एक बहुत बड़ा और यूनिक प्रपोजल पेश किया ग्रीस ने भारत को प्रपोजल दिया कि वह भारत को सस्ते दामों में राफेल मरीन फाइटर जेट दिलाने में मदद करेगा ग्रीस और भारत ने मिलकर एकसरसाइज की जिसमें भारत के के साथ नेगोशियेशन करेंगे जिससे फ्रांस द्वारा मांगी जा रही दुगुनी कीमत कम हो जाएगी फ्रांस ने 26 राफेल फाइटर जेट्स के लिए लगभग 50,000 करोर रुपे की मांग की है जबकि एक्सपर्ट का कहना है कि इसकी कीमत 29,000 करोर रुपे से ज्यादा नह होनी चाहिए अब आप सोच रहे होंगे कि ग्रीस भारत का साथ क्यों दे रहा है इसका कारण है कि ग्रीस को भी राफेल जेट की जरूरत है लेकिन वह इन्हें अपनी एर फोर्स के लिए खरीदना चाह रहा है ग्रीस ने फ्रांस के साथ बातचीत शुरू कर दी है और जल् ग्रीस को भी सस्ते दामों में ये फाइटर जेट मिल जाएंगे ग्रीस का मानना है कि जब दो या दो से अधिक देश मिलकर नेगोशियेशन करेंगे तो उनकी सौदे बाजी की स्थिती मजबूत होगी और प्रती जेट बेहतर कीमत मिल सकेगी ग्रीस ने इस तरीके की रनी प्रोक्योर करने की तैयारी कर रहे है तो दोस्तों यह थी भारत और ग्रीस की नई डिफेंस डील की कहानी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जे हिंद जे भारत जरूर लिखें